मुर्गे की टांग तोड़ने पर दोगुटों में जमकर हुई मारपिट थाने में पहुचा मामला आपने बहुत से लड़ाई छगड़े देखे और सुने होंगे लेकिन इस लड़ाई के बारे में सुनकर जकीनन अभैरत में पढ़ जाएंगे मामली बात से सुरू हुआ विवाद थाने तक पहुच गया गड़वा चीले में एक अचमपित करने वाला वाक्या सामने आया है यहां एक घर में मुर्गे को लेकर विवाद उत्पन हो गया विवाद की सुरुवात मुर्गे की टांग तूटने से हुआ है चर्चा है कि खर के ही एक लड़के ने मुर्गे का पैठ तोड़ दिया था इसके पाद तोनो परिवारों में तकरार बढ़ गए और मामला थाने में पहुच गया दरशल पूरा मामला गढ़वा सथर थाना शेतर की जाला गाउं का है जहां एक परिवार ने मुर्गा पाल कर रखा है उसी घर में रहने वाली प्रतिमा नाम की महिला के बच्चे ने डंडे से मार कर मुर्गे को खायल कर दिया जिससे मुर्गे की टांग तूट गई इसके बाद दोनों परिवार में तोतुमे में शुरू हो गया दोनों परिवारों के बीश बात इतने बढ़ गई कि मार पीट की नौबद तक आ गई दोनों पक्षों के भी जम कर मार पीट हुई जिसके बाद मामला थाने में पहुँच गया जहां एक बख्ष ने अपनी सिकायत थाने में दर्श करा दी थी दूसरे बख्ष के लोग भी थाना जाने वाले थे